शीकल की पीठा धीश्वत परम सम्मानित परम अधर्णियें परम सद्धे भारत के यशस्वी तेजस्वी ओजस्वी और तपस्वी प्रधानमंत्री शी नरिंद मुदी जी का इस कल की धाम की पावन धरा पे मुझे स्वागत करने के लिए कहा गया है मानने प्रधानमंत्री जी जिन्दगी में कभी कभी ऐसे पल आते हैं जब शब्द खो जाते हैं वाणी थम जाती है शब्री के पास बेर थे विदुर के पास साग था लेकिन हमारे पास तो आपका स्वागत करने के लिए सिवाए भावनाओं के पुश्मों के कुछ भी नहीं है माननिय प्रधान मंत्री महोद है इस मंच पे परम सद्धे स्वामी अविदेश अनंद गिरी जी परम सद्धे स्वामी कहला सद्धी सद्धगुरु रिदेश जी महराज और उत्तर प्रधेश के लोग प्रिय और सशक्त मुख्य मंत्री आदित नाज जी महराज बिराजमान है मैं सब को उनके श्री चर्णों में अपना प्रणाम निवेदित करता हूँ मानिये प्रधान मंत्री जी देश के कौने कौने से आए तमाम संत्वरंद कोई हरिद्वार से पधारा है कोई गुजराज से पधारा है कोई तमिलाडू केरल और आंधर प्रदेश से पधारा है कोई आसाम से आया है कोई देभुमी उत्त्रा खंड और हिमाचर प्रदेश से आया है यह हजारो संतों का जो समू आज इकटा हुआ है ये सनातन धर्म के उस उद्गोश के सपने को साकार करने के लिए इखटा हुआ है वो सपना जो अठारा वर्ष पूर्वेक संकल्ग के रूप में हमने देखा था वो सपना जो रिशी मुनी महत्माओं ने त्यागी तपस्यों ने आदिकाल से लेके आज तक देखा के पुराणों का उद्गोश है के जब जब धर्ती पे अधर्म बढ़ता है सज्जनता पर खत्रा उमनता है भगवान कृष्ण का गीता में उद्गोश है के परित्तनाई साधूनाम विनाशाई चदुस्कृताम धर्म संस्थाप नार्थाई संभवामी युगे युगे यदा यदा ही धर्मस ग्रानिर्भवत इभारत अभित्थारम अधर्मस सतदात मैनम सरजामहम भगवान कृष्ण का जो गीता में उद्गोश है शिर्मत भागवत के बारवे सकंद में उल्लेखित है कि जब धर्ती पर धरा पर पाप बढ़ जाएगा अधर्म बढ़ जाएगा तो उस अधर्म का नाश करने के लिए धर्म की पुरश्थापना करने के लिए भगवान हर युग में आया है और हर युग में आएगा इसलिए संस्क्रत का इश्लोक शिर्मत भागवत में संभल ग्राम मुखस ब्रहमनस महत्मना भवने विश्णु यशस कल की प्रादूर भवेश्थि इसका मतलब है कि भगवान त्रेता में राम के रूप में आयोध्या में आए द्वापर में कृष्ण के रूप में मतुरा में आए और भगवान कल युग में श्री कल की निश्कलंक के रूप में इसी धरा पर अवतरित होंगे मानिये प्रधान मंत्री जी महोदै भगवान जहां आता है वो धराधाम बन जाती है अयोध्या में जितना काम भगवान का आपके हाथ से हुआ ये ऐसा संयोग है जो सनातन धर्म और इस राष्ट की इस धजा को पूरे विश्व में फैलाने का काम भारत की संस्कृति जो वसुधैव कुटमकम और विश्व बंधूत का संदेश देती है उसको पूरी दुनिया में पहुचाने का काम अगर आज कोई कर रहा है वो भारत के यशश्री प्रधान मंत्री नरंद्र मोधी कर रहे है माननिय प्रधान मंत्री महोदे ये एक और अधुत संयोग है कि भगवान राम के सारे काज आपके करकमलों दौरा हुए हैं और आज का ये दिन ये शुबगड़ी जिसे देखने के लिए कितनी ही आँखें जो बंद हो गई ये शुबगड़ी जिसका सपना हमारी कितनी माताओं बहनों ने देखा और मानिय प्रधान मंत्री जी ये आज सपना साकार हो रहा है क्यूझके स्री कल्किधाम की पावन धर्ती पे आपके चरण पड़े हैं हम आपका स्वागत करते हैं हम आपका वंदन करते हैं मैं अपनी वाणी को विराम देने से पहले एक बाँ जरूर कहना चाहता हूँ ये कल की धाम शिकल की धाम जहां भगवान आएगा आज श्री कल की धाम की आधार शिला माननिय प्रधान मंत्री जी के करकमलो द्वारा इस्थापित हो चुकी है अब वो दिन दूर नहीं है जब भारत में रामराजी की पुरस्थापना होने का समय आचुका है एक बात कहते हुए अपनी वानी को विराम दूँगा जब मैं प्रधान मंत्री जी को अमंत्रित करने गया था तो मुझे नहीं लग रहा था कि प्रधान मंत्री जी मेरे निमंत्रन को सुईकार कर रहेंगे लेकिन आप सब संतों के आशिर्वाद से तमाम लाखों करोडों भक्तों की प्राथनाओं से माननी प्रधान मंत्री जी ने मेरे निमंत्रन को सुईकार किया माननी प्रधान मंत्री जी महोदे जब आपकी तरफ से एक ट्वीट आया तो सारे देश के लोग, सारी देश की मीडिया मुझसे लगातार पंद्रा दिन ये पूछती रही कि क्या प्रदानमंत्री जी आएंगे मेरे पास कोई उत्तर न था लेकिन एक उत्तर था उन्होंने पूछा क्या उन्होंने कुछ लिखे दिया है मेरे पास आपका लिखा हुआ कोई पत्र नहीं था मैंने उस उत्तर में सिर्फ इतना कहा जैसे शवरी को विश्वास था के राम आएंगे जैसे विदुर को विश्वास था के क्रशन आएंगे जैसे हमारी आस्था का आधार है के कलकी आएंगे वैसे ही आचार प्रमोद किश्वास था के नरंदर मोदी जी अपनी बात के पक्के हैं अपना वचन निभाएंगे मान्ये प्रधान मंत्री जी महोदे भगवान कृष्ण के ज्ञान योग कर्म योग भक्ती योग अगर हम तीनों को एक साथ रखके एक साथ रखके जब हम वैजन करते हैं तो भगवान कृष्ण के भक्ती योग कर्म योग और ज्यान योग जब तीनों एक जगे मिलते हैं तो एक तस्वीर बनती है और वो तस्वीर भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी की बनती है मैं अपनी वार्णी को विराम देता हूं और मैं निवेदन करना चाहता हूं उत्तरप्रदेश के माननिय मुख्य मंत्री गोरक्ष पीठादीश्वर पूजपाद योगी आदितना जी महराज से के वो मानने प्रधान मंत्री जी का स्वागत करें जोरदार नारा और जैकार लगना चाहिए हाथ खड़े हो करके अबद पुरी से कल की धाम अबद पुरी से कल की धाम अबद पुरी से कल की धाम